हेलो नमस्कार सभी साथियो आप सभी का इस्टार परिवार में स्वागत है इसमें हम एट ग्रेट अभ्यास पुस्तक कक्छा आठ पार्थ है तीन मद्द प्रदेश की संगीत ब्रासद इस पर हम पहुँच चुकी हैं यदि इसके पहले हैं जो पार्थ हैं उनके आपने प्र चलना है आपको केबल टीपना लिखना नहीं है कुछ लोग क्या करती हैं टीपते जाते हैं याद करते नहीं है जिससे उन्हें कुछ याद नहीं रहता आपको लिखना है और याद भी करती चलना है देखिए पहला प्रश्न क्या है मेहर को संगीत का तीर्थ क्यों कहती है म उत्तर में हम लिखेंगे प्रिक्ख्यात सरोद बादक उस्ताज अलाउद्दीन खान ने मेहर को संगीत की एसी परंपरा दी जो आज भी कायम है इसलिए मेहर को संगीत का तीर्थ कहा जाता है अब देखिए प्रश्न अंगला है लताजी की सफलता का मूल मंत्र क्या है लताची की सफलता का मूल मंत्र क्या है इसके उत्तर में हम लिखेंगे उनकी एक्छा सक्ती ही उनकी सफलता का मूल मंत्र है तो क्या है उनकी जो एक्छा सक्ती ही उनकी सफलता का मूल मंत्र है जिस समाज में कलाकरिस्थान नहीं है वह कैसा हो जाता है तो जिस समाज में क्या होता है जो कलाकरिस्थान नहीं होता है वह समाज है जो प्राणहीन हो जाता है कैसा हो जाता है प्राणहीन हो जाता है कोश्चन अंगला देखिए संगीत संजीबनी कैसे बनता है संगीत है जो संजीबनी कैसे बनता है तो आराधना, साधना और प्राथना तीन चीजें हैं आराधना, साधना, प्राथना से संगीत संजीबनी बनता है कौन कौन सी आराधना साधना और प्राथना संगीत कैसा बनता है संजीबनी बनता है अंगला कोश्चन देखिए कोश्चन क्या है कोश्चन को ध्यान सी पढ़ना है लता जी को समूचे राष्ट की गाई का क्यों कहा जाता है लता जी को समूचे राष्ट की गाई का क्यों कहा है इसलिए उन्हें समूचे राष्ट की गाई का कहा जाता है कोश्चन छटमा देश कब धन्न हो जाता है देश कब धन्न हो जाता है तो उत्तर में हम लखेंगे जब कुमार गंधर्व जैसे संगीत प्रेमी समाज में पैदा हो जाते है तब देश कैसा हो जाता है धन्न हो जा साथ यहां देखिए संगीत की महिमा अपनी सब्दों में यहां लिखना है यहां संगीत की महिमा है जो उसी अपनी सब्दों में लिखना है संगीत भारती संस्कृति की आत्मा है संगीत में बिद्दमान मधुरता सी हमें आत्मिक सांती मिलती है तथा जीवन को जीने की वा उत्साइय भी प्रदान करता है संगीत, संगीत मैं गीतों को जब हम सुनते हैं तो हमारे हिरदाय में करुणा का भाव पैदा हो जाता है और हमारे पाउ कैसे होने लगते हैं, ठ्रकने लगते हैं संगीत का बास्त्विक महत्व तब हो जाता है जब संगीत की सास्तिरता साधना बन जाती है जो संगीत की सास्तिरता है वह साधना बन जाती है इस प्रकार से जो संगीत की महिमा है हम अपनी सब्दों में यहां लेख सकते हैं अब देखिए यहां जो मूलियंकन कॉश्चन है संगित की मद्द प्रदेश की जो संगित अकादमी उस्ताज अलाउद्दिन खा के नाम से क्यों है क्यों है उनकी नाम से तो देखिए उत्तर में हम लखेंगे जो सारोद की खनक से उत्पन गीतों की सुर्मे द्धनिया आज भी उस्ताज की याद दिलाती है अताह उनकी याद को बनाए रखने के लिए अलाउद्दीन खा संगीत अकादमी की स्थापना की गई है अंगला कोश्चन समाज जो समाज है प्राण हीन कब हो जाता है कला का इस्थान नहीं होता तब समाज प्राण हीन हो जाता है दिरगुत्तिरी प्रश्ण है देखिए मद्द प्रदेश से जुड़े किसी एक संगीत कार की बारे में कम से कम दस पंक्तिया लिखना है देखिए तो मद्द प्रदेश से जुड़े एक संगीत कार के बारे में हमें दस पंक्तियां लिखनी है हम यहां लिखेंगे तानसेन की बारे में देखिए महान संगीत समराट तानसेन का जो जन्म है कहा हुआ था गौलियरी के निकट वैहट गाओं में हुआ था इनका जनमे जो 1532 इस भी में हुआ था, अब तानसेन का जो पुराना नाम बस्तपेक नाम क्या था, रामतनु पांडे था, स्वामी हरिदास उनके क्या थे गुरू थे, तानसेन एक गायक बादक थे, जिनोंने कई रागों का क्या किया डिर्मान किया, बे अकबर के नौर्ट नौ में से एक थे, जब तानसेन दीप राग गाते थे, तो दिये जल जाते थे, और बे राग मेघ मलहार गाते थे, तो बारस होने लगती थे, इस परकार से जो तानसेन है, संगीतकार के बारे में हम उनके पंक्तिया कुछ लख सकते हैं, इस परकार जो हमारा पाठ था, उ इसके बाद हम करेंगी अंगले वीडियो में यदि वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सस्क्राइब और सेयर जरूर करें